Sri Ramakrishna के Kalpavriksha बनने की कहानी। यह स्वामी सारदानंदा जी की पुस्तक Sri Ramakrishna the great master से लिया गया है। पौष मास का आधा बीत गया और यह जनवरी 1886 का पहला दिन था। जैसा कि उस दिन ठाकुर Sri Ramakrishna को थोड़ा अच्छा महसूस हुआ, उन्होंने अपने कमरे से बाहर आने और कुछ समय के लिए बगीचे में टहलने की इच्छा व्यक्त की। छुट्टी का दिन था और गृहस्थ भक्त दोपहर के कुछ देर बाद एक एक करके समूहों में आने लगे। इस प्रकार दोपहर के तीन बजे जब गुरु सीढ़ियों से नीचे उतरे तो पेड़ों के नीचे बगीचे में और घर के अंदर तीस से अधिक लोग बातचीत में लगे हुए थे। जैसे ही उन्होंने ठाकुर को देखा, सब श्रद्धा से उठ खड़े हुए और उन्हें प्रणाम किया। वे बगीचे में हॉल के पश्चिमी दरवाजे से नीचे आए और धीरे धीरे दक्षिण गेट की ओर बढ़े और सभी उनके पीछे कुछ दूरी पर चलने लगे। जब वे द्वार की ओर जाने वाले रास्ते के बीच में आए तो उन्होंने गिरीश, राम, अतुल और कुछ अन्य लोगों को रास्ते के पश्चिम में पेड़ों के नीचे बैठे देखा। उन्होंने भी ठाकुर को देखा और वहां से उन्हें प्रणाम किया, फिर आनंदपूर्ण होकर उनके पास आए। किसी के कुछ कहने से पहले ही गुरु ने अचानक गिरीश को संबोधित किया और कहा, गिरीश, तुमने मुझमें ऐसा क्या देखा और समझा जो तुम लोगों को बताए फिरते हो कि मैं भगवान का अवतार हूँ? गिरीश पूरी तरह से अडिग रहा और गुरु के चरणों के पास जमीन पर घुटने टेकते हुए हाथ जोड़कर और चेहरे को ऊपर की ओर करके दबे स्वर में कहा, मैं उसके बारे में और क्या कह सकता हूँ जिसकी महानता को व्यक्त करने के लिए स्वयं व्यास और वाल्मीकि को भी शब्द नहीं मिले। गुरु गिरीश के इस प्रज्वलित कथन से मंत्रमुग्ध हो गए और उन्होंने अपने प्रतिनिधि गिरीश के माध्यम से वहां इकट्ठे हुए सभी भक्तों को आशीर्वाद दिया। मैं तुमसे और क्या कहूं? आप सभी को आध्यात्मिक जागृति का आशीर्वाद मिले। भक्तों के लिए प्रेम और करुणा के अलावा उन्होंने भाव समाधि में प्रवेश करते समय शायद ही कुछ शब्द कहे थे। वे गहरे आशीर्वाद के शब्द स्वार्थ के थोड़े से स्पर्श से अछूते सीधे भक्तों के दिलों में प्रवेश कर गए, जहां उन्होंने आनंद की ऊंची लहरें उठाईं। वे समय और स्थान भूल गए, गुरु की बीमारी को भूल गए और उनके ठीक होने तक उन्हें न छूने के अपने पिछले दृढ़ संकल्प को भूल गए। वे केवल यह जानते थे कि उनकी दुर्दशा में उनके लिए सहानुभूति से भरे एक असाधारण दिव्य व्यक्ति उनके दुख में कष्टदायी दर्द महसूस कर रहा था और उनका हृदय असीम करुणा से बहते हुए स्वर्ग से उनके पास उतर आया था और उन्हें प्यार से अपने पास बुलाया था, जैसे कि एक माँ अपने बच्चों को सभी मुसीबतों के खिलाफ आश्रय देती है, उन्हें अपनी साड़ी के आंचलों से प्यार से ढक देती है।
तब वे उन्हें प्रणाम करने और उनके चरणों की धूल लेने के लिए उत्सुक हो गए और Sri Ramakrishna की जय के नारों से चारों दिशाओं को भरकर एक एक करके उन्हें प्रणाम करने लगे। जैसे ही वे उन्हें नमन कर रहे थे, गुरु की करुणा के समुद्र ने सभी सीमाओं को लंघ दिया और एक अद्भुत घटना को अंजाम दिया। हमने लगभग प्रतिदिन दक्षिणेश्वर में गुरु को कुछ भक्तों के लिए दया और करुणा में खुद को खोते हुए और दिव्य अर्ध चेतना की स्थिति में उनके असाधारण शक्तिशाली स्पर्श से उन्हें आशीर्वाद देते हुए देखा था। उन्होंने उस दिव्य भाव में उस दिन इकट्ठे हुए प्रत्येक भक्त को छूना शुरू किया। यह कहना अतिशयोक्ति नहीं होगी कि गुरु के इस कृत्य से भक्तों की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। भक्तों को लगा कि अब गुरु अपनी दिव्यता के तथ्य को न तो उनसे या दुनिया में किसी और से छुपाएंगे और अपने स्वयं के दोष, आध्यात्मिक अभाव और अक्षमता जानते हुए भी उन्हें जरा भी संदेह नहीं था कि सभी समान रूप से पापी और पीड़ित उनके चरणों में शरण पाएंगे, जिसके एक स्पर्श ने उनके सभी भय को सदैव के लिए दूर कर दिया। उस अद्भुत घटना के कारण एक भी शब्द न बोल पाने के कारण कुछ केवल एक ही मन से उनकी ओर देखते रहे, जैसे कि वे एक मंत्र के जादू के तहत थे। कुछ अन्य ने घर के भीतर सभी को जोर से बुलाया और गुरु की कृपा प्राप्त करने को कहा, और कुछ भक्तों ने फूल एकत्र किए और उनके साथ मंत्रों का उच्चारण करते हुए उनकी पूजा की। शीघ्र ही गुरु का परमानंद समाप्त हो गया और भक्त भी फिर से अपनी चेतना की सामान्य स्थिति में आ गए। उस दिन इस प्रकार बगीचे में उन्होंने अपना चलना समाप्त किया, फिर वे घर के अंदर गए और अपने कमरे में बैठ गए।